हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं शोभराज आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SkyGyan। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे टर्म्स जो मेज़रमेंट करते समय हम यूज़ करते हैं। ऐसे टर्म जो हम बार-बार सुनते ज़रूर हैं लेकिन उनके बारे में हमें बहुत कन्फ्यूजन रहता है। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि वो कौन-कौन से टर्म्स हैं जो मेज़रमेंट या जो आपका सब्जेक्ट है मेज़रमेंट उसमें यूज़ होते हैं। ठीक है, सबसे पहला टर्म है Accuracy. हमने बहुत बार सुना होगा Accuracy, लेकिन Accuracy क्या होता है उसकी डेफिनेशन थोड़ा समझने में डिफ़िकल्टी होती है। तो आइए देखते हैं Accuracy क्या है। It is the ability of an instrument, मतलब एक इंस्ट्रूमेंट की एबिलिटी है जो उसका किसी जो आप कोई चीज़ मेजरमेंट कर रहे हैं उसकी एक्यूरेट वैल्यू बता सके। Accuracy is the ability of an instrument to measure accurate value. ठीक है, मतलब किसी चीज़ को आप मेजर कर रहे हैं तो उसकी एक्यूरेट वैल्यू मेजर करना की एबिलिटी को Accuracy कहते हैं। या आप ये कह सकते हैं कि closeness of the measured value to standard और ट्रू वैल्यू। मतलब इसका ये हुआ कि आपने जो मेजर किया है वो स्टैंडर्ड वैल्यू या ट्रू वैल्यू के कितने करीब है। ठीक है, ये कहलाता है Accuracy. फिर दूसरा पॉइंट है Precision. It is the closeness of two और more measurements to each other. इसका मतलब ये हुआ कि आपने अगर सपोज कीजिए पांच मेजरमेंट किए एक, एक ही चीज़ के, ठीक है, और बार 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 आपको उसका जो वैल्यू मिल रहा है वो सेम मिल रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब आपका जो मेजरमेंट है वो प्रिसाइज है, राइट, लेकिन आपका मेजरमेंट एक्यूरेट नहीं हो सकता। ठीक है, मतलब अगर आपने किसी चीज़ को मेजर किया उसका वैल्यू अगर सपोज कीजिए ट्रू वैल्यू 3.5 केजी है, राइट, और आप मेजर कर रहे हैं और जो आ रहा है वो आ रहा है 3.2 केजी, आपने बार बार मेजर किया आ रहा है 3.2 केजी, ठीक है, तो प्रिसाइज तो है कि आप बार बार सही मेजर कर रहे हैं वही और वैल्यू वही आ रही है, लेकिन एक्यूरेट नहीं है। ठीक है, तो ये होता है Precision. फिर तीसरा है एरर। बेसिकली एरर होता क्या है, it is the difference between the actual value and measured value. आपने जो वैल्यू मेजर की है और जो एक्चुअल वैल्यू है उन दोनों का डिफरेंस कहलाता है एरर। ठीक है, अब एरर कई तरीके के होते हैं, constant error, systematic error, randomerror, absoluteerror, relative error and percentage error. ठीक है, एक एक करके इनको देखते हैं। सबसे पहले है कांस्टेंट एरर। ठीक है, तो कांस्टेंट एरर क्या होती है? Those who offers the result by same amount affects, sorry, मतलब कि आपने कोई मेजरमेंट किया, ठीक है, बार बार मेजरमेंट किया और बार बार सेम अमाउंट, सेम अमाउंट का जो वैल्यू आ रहा है वो रिजल्ट को अफेक्ट कर रहा है, ठीक है, वो कहलाता है कांस्टेंट एरर। फिर आता है systematic error. Systematic error occurs in only one direction, either it is in positive direction और it is in negative direction. मतलब ये हुआ कि अगर आपको ये वैल्यू मेजर कर रहे हैं तो या तो वो 3.5 आएगी या तो 3.6 आएगी, 3.7 आएगी, मतलब वो पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ रही है, ठीक है, तो ये सिस्टमेटिक एरर हो गई। या तो फिर वो नेगेटिव डायरेक्शन में बढ़ती जाएगी तो उसको हम कहेंगे नेगेटिव एरर, ठीक है। अब ये वैल्यूज़, ये एरर आती किस वजह से है, इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कोई आपने टेक्निक यूज़ नहीं की है मेजरमेंट के लिए, या फिर एक्सपेरिमेंटल कंडीशन चेंज हो रहे हैं जैसे टेम्परेचर, प्रेशर वगैरह वगैरह, या फिर पर्सनल एरर जो है उसकी वजह से ये एरर आ सकती है। पर्सनल एरर में कौन-कौन सी Errors हैं इसमें देख लेते हैं। इसमें सबसे पहले इंस्ट्रूमेंटल एरर, मतलब कि जो आपने इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया है उसका जो डिज़ाइन है वो परफेक्ट नहीं है, इसकी वजह से सिस्टमेटिक एरर आएगी। या फिर दूसरा है grosserror. grosserror में क्या है कि अगर आपने केयरलेसनेस दिखाई, ठीक है, सपोज वैल्यू आ रही है 41 और आपने राइट लिख लिया 47, तो यहाँ पर केयरलेसनेस आ गई, तो ये एरर जो आएगी वो grosserror बताएगी। तीसरा है कि एक्सटर्नल कॉज की वजह से, जैसा कि मैंने बताया कि टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, इसकी वजह से जो एरर आएगी वो सिस्टमेटिक एरर में आएगी। फिर चौथा एरर है रॉन्ग टेक्निक। आपको मेजर, मेजरमेंट की टेक्निक कुछ और यूज़ करनी है लेकिन आप यूज़ कुछ और कर रहे हैं, तो इसकी वजह से जो भी एरर आएगी वो सिस्टमेटिक एरर कहलाएगी, ठीक है। फिर आता है Sensitivity. Sensitivity क्या होता है? It is change in output upon change in input. और ये Sensitivity क्या होता है, हमेशा हाई होना चाहिए। मतलब ये हुआ कि सपोज़ कीजिए आपने कोई इनपुट दिया है, ठीक है, बहुत ही स्मॉल इनपुट दिया और वो कितनी फास्ट, कितनी फास्ट आउटपुट दे रहा है, ठीक है, तो ये उसकी Sensitivity कहलाएगी, राइट। नेक्स्ट टर्म है Resolution.
It is the smallest unit of measurement, मतलब आप जो मेजर कर रहे हैं उसकी स्मॉलेस्ट यूनिट है जो कोई एक कोई इंस्ट्रूमेंट है जो वो रीडिंग बता सकता है, ठीक है। मतलब इंस्ट्रूमेंट Resolution क्या होता है कि स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मेजरमेंट जो कोई एक इंस्ट्रूमेंट बता सकता है। सपोज कीजिए आप किसी की लंबाई नाप रहे हैं, ठीक है, और आपके पास जो इंस्ट्रूमेंट है वो उस पीस, सपोज ये कोई पीस है, उसकी स्मॉलेस्ट जो ये मेजरमेंट होगी वो कहलाएगा Resolution, ठीक है। फिर आता है random error. Random error can not be associated with any constant cause, मतलब कि ये कैसे भी आ सकती है, ठीक है। मतलब ये एरर कहाँ से आ रही है इसका कोई आइडिया नहीं होता है, कभी भी कहीं से भी एरर आ सकती है, तो इसको हम कहते हैं randomerror. फिर आता है absoluteerror. Absoluteerror होता क्या है? It is the difference of true value and measured value. Generally हम ट्रू वैल्यू नहीं जानते हैं, ठीक है भाई, क्योंकि हमने अगर कोई वैल्यू को ट्रू वैल्यू माना है तो वो मेजर करके ही माना है, ठीक है, तो वो ट्रू वैल्यू एक्यूरेट एकदम हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता। तो हम निकालते कैसे हैं, हम क्या करते हैं कि हम कई बार मेजरमेंट करते हैं और उसका अरिथमेटिक मीन निकालते हैं, ठीक है। जो हमने वैल्यूज रीडिंग्स ली हैं उसका अरिथमेटिक मीन निकालेंगे, ठीक है, और उसके बाद हम एरर निकालेंगे। एरर क्या होगी, ये हो गया अरिथमेटिक मीन माइनस पहली वैल्यू, अरिथमेटिक मीन माइनस दूसरी रीडिंग, फिर तीसरा अरिथमेटिक, अरिथमेटिक मीन माइनस तीसरी वैल्यू। इस तरह से हम सबका ये निकालेंगे, डिफरेंस, एरर निकालेंगे, ठीक है। और फिर हम ये पहली जो वैल्यू आई, ये दूसरी आई, ये तीसरी आई, इन सब का हम अरिथमेटिक मीन फिर से निकालेंगे, ठीक है। तो जब इसके बाद जब हम अरिथमेटिक मीन निकालेंगे तब हमें मिलेगी absoluteerror, right. Now next is relative error. Relative error क्या होता है, ये है absoluteerror का मीन, ठीक है, जो अभी हमने कैलकुलेट किया, ठीक है, absoluteerror, और नीचे क्या है ए मीन, जो हमने स्टार्टिंग में जो हमने Measurements लिए थे वो, ठीक है। तो ये कहलाता है रिलेटिव एरर, ठीक है। <clears throat> मतलब कि the ratio of absolute error, right, ये हो गया absolute error divide by the arithmetic mean जो हमने स्टार्टिंग में लिया था, तो ये क्या लगा रिलेटिव एरर। फिर आता है परसेंटेज एरर। अब इसी को अगर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दें रिलेटिव एरर को तो हमें मिल जाएगा परसेंटेज एरर, राइट। तो ये कुछ टेक्निकल टर्म्स थे जो मेजरमेंट्स करते समय हमें पता होने चाहिए, राइट। I hope आपको आइडिया हो गया होगा। कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछिएगा, और जो लोग अभी इसको पहली बार देख रहे हैं वो उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे उनको नए नए वीडियोस मिलते रहे। ठीक है, thank you very much.